दोस्तों, हमारी लाइफ में इमरजेंसी कभी भी किसी वक्त आ सकती है और उस इमरजेंसी के समय में ज़्यादातर लोग loan लेने की सोचते हैं। तो अगर आपकी लाइफ में भी कोई ऐसी इमरजेंसी आए और आपको भी अगर loan की ज़रूरत पड़ जाए तो आज मैं दोस्तों आपको एक ऐसे एप्लीकेशन बताने वाला हूँ जो एक RBI register NBFC approve application है और यहाँ पर आप सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर पूरे दस लाख रुपए तक की loan ले सकते हो। हाँ, लेकिन कंडीशन सिर्फ इतनी है कि यहाँ पर loan लेने के लिए आपका सिबिल स्कोर मिनिमम छह सौ होना चाहिए। अगर आपका सिबिल स्कोर छह सौ या छह सौ से ज़्यादा होगा तो आपको हंड्रेड परसेंट एक कंपनी loan प्रोवाइड करेगी। उसके अलावा यहाँ पर आपसे ना ही कोई बैंक स्टेटमेंट पूछा जाएगा और ना ही कोई सैलरी स्लिप पूछी जाएगी। सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर एक कंपनी आपको loan प्रोवाइड करेगी। और यहाँ पर दोस्तों मुझे सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर पूरे तीस हजार रुपए की loan मिली है, जो आप यहाँ पर एक प्रूफ देख सकते हो। आज इसी loan को हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करके भी आपको लाइव प्रूफ दिखाने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आपको भी loan की जरूरत है तो ये video शुरू से लेकर अंत तक जरूर देख लो, आपको जरूर कुछ ना कुछ हेल्प मिलेगी। सो नमस्कार दोस्तों, Jaggu Gyan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों अगर आपको ये video pasand आई तो एक लाइक जरूर कर देना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे हमारी हर आने वाली इसी तरीके नई video की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो चलो दोस्तों video को शुरू करते हैं। सो दोस्तों आज हम जिस एप्लीकेशन के बारे में आपको बताने वाले हैं, जहां पर आप सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर 10 लाख रुपए तक के loan ले सकते हो, उस एप्लीकेशन का नाम है मनी व्यू। जी हाँ दोस्तों, ये एप्लीकेशन बहुत ही जानी मानी और ट्रस्टेड एप्लीकेशन है। अब दोस्तों ये मनी व्यू एप्लीकेशन के बारे में आपने कहीं ना कहीं जरूर सुना होगा, एक बहुत ही जानी मानी और ट्रस्टेड एप्लीकेशन है। तो सबसे पहले यहाँ पर दोस्तों हम इस एप्लीकेशन की थोड़ी सी डिटेल जान लेते हैं, उसके बाद यहाँ पर हम लाइव प्रूफ loan अप्लाई करने का प्रोसेस आपको दिखाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम इस एप्लीकेशन की रेटिंग की बात करें तो 4.7 की रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी रेटिंग मानी जाती है और 10 मिलियन से भी ज़्यादा लोगों ने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड किया हुआ है। अब दोस्तों यहाँ पर हम About This app पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ऊपर इन्होंने बताया हुआ है कि instant personal loan, salaried and self employ, यहाँ पर आप दोनों कैटेगरी में loan आसानी से ले सकते हो। यहाँ पर loan की बात करें तो एक कंपनी पाँच हज़ार रुपये से लेके पूरे दस लाख रुपये तक के loan प्रोवाइड करती है, जिसमें तीन महीने से लेके पाँच ईयर का टेन्योर मिलता है। सोलह परसेंट से उनचालीस परसेंट तक इंटरेस्ट लगाया जाता है और यहाँ पर दोस्तों प्रोसेसिंग फीस थोड़ी हाई लगाई जाती है, दो परसेंट से लेकर आठ परसेंट तक प्रोसेसिंग फीस यहाँ पर लगाई जाती है। तो यहाँ पर loan लेने से पहले आपको अपना फीस एंड चार्ज जरूर देख लेना है। आगे बात करें तो एप्लीकेशन एक RBI registered NBFC approve application है। इनके साथ बहुत सारी एनबीएफसी जुड़ी गई है। यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर टोटल 11 एनबीएफसी इनके साथ जुड़ी गई है। इनमें से कोई ना कोई एक कंपनी आपको जरूर loan प्रोवाइड करेगी। उसके अलावा आगे बात करें तो एक कंपनी दोस्तों 5000 लोकेशन और 8 लैंग्वेज में अवेलेबल है। तो ऑलमोस्ट आप इंडिया में कहीं पर भी रहते होगे तो यहाँ पर आपको loan मिलने का चांस बढ़ जाता है। उसके अलावा दोस्तों अगर हम यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो आप चाहे सैलरीड पर्सन हो या सेल्फ एम्प्लॉय, दोनों कैटेगरी में loan ले सकते हो, लेकिन आपका सिबिल स्कोर 600 होना चाहिए और आपका एक्सपीरियंस स्कोर 650 होना चाहिए।
उसके अलावा 21 ईयर से लेके 57 ईयर आपकी उम्र होनी चाहिए और आपकी इनकम आपके बैंक अकाउंट में आती होनी चाहिए। इतना इसका कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, वो आपको कंप्लीट करना होगा। उसके अलावा दोस्तों नीचे आओगे तो उसका कॉन्टैक्ट सपोर्ट वगैरह मिल जाएगा। अगर इस एप्लीकेशन में कोई क्वेरी आई है तो यहाँ से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो चलो दोस्तों, अब हम यहाँ पर इस एप्लीकेशन को ओपन करके यहाँ पर loan अप्लाई करने का लाइव प्रोसेस आपको दिखाते हैं। तो हम यहाँ पर इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा और कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर दोस्तों इस एप्लीकेशन के कुछ इंस्ट्रक्शन बताया हुआ है जो कि ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ। तो यहाँ पर सिंपल गेट स्टार्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर कुछ परमिशन पूछी जाएगी तो यहाँ पर I agree पर क्लिक करके सारी परमिशन को अलाउ कर देंगे। जैसे सारी परमिशन को अलग करेंगे तो हमारे डिवाइस में जितने भी ईमेल आईडी होगी वो हमारे सामने प्रकट हो जाएगी। इनमें से जिस ईमेल आईडी हम इस एप्लीकेशन के साथ लिंक करना चाहते हैं उसे हमें यहाँ पर सिलेक्ट करना है। ईमेल आईडी सिलेक्ट करने के बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर हमारी ईमेल आईडी ऐड हो जाएगी। नीचे यहाँ पर हमारा मोबाइल नंबर एंटर करना है और यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे कंटिन्यू करेंगे तो हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो यहाँ पर हमें फिलअप करना है और वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करना है। वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा और हम पहुँच जाएंगे मनी व्यू एप्लीकेशन के होम पेज में। अब दोस्तों यहाँ पर इस एप्लीकेशन का कुछ इंस्ट्रक्शन वगैरह बताया हुआ है। नीचे हमारा सिबिल स्कोर वगैरह भी बताया हुआ है। हमारा सिबिल स्कोर है सात सौ बयालीस। अब यहाँ पर दोस्तों loan अप्लाई करने के लिए एक ऑप्शन मिलेगा अप्लाई नाउ का, तो सिंपल उस पर क्लिक करना है। तो हमारे सामने एक नया पेज ओपन होगा जिसमें सबसे पहले हमें यहाँ पर कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन देनी है, जिसमें हमारे यहाँ पर फर्स्ट नेम और लास्ट नेम एंटर करना है, जो पैन कार्ड में हो सेम वैसा ही। उसके बाद यहाँ पर हमारा एजुकेशन क्वालिफिकेशन सिलेक्ट करना है। नीचे हमारा एम्प्लॉयमेंट टाइप सिलेक्ट करना है कि हम सैलरीड है या सेल्फ एम्प्लॉय। अब दोस्तों यहाँ पर मैं क्लियर कर दूं कि अगर आप सैलरीड पर्सन सिलेक्ट करोगे तो आपको loan मिलने का चांस बढ़ जाता है। यहाँ पर दोस्तों आपसे कोई भी इनकम का प्रूफ या बैंक स्टेटमेंट वगैरह नहीं पूछा जाएगा, सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर ही लिमिट मिल जाती है। तो हो सके तो यहाँ पर आपको सैलरीड ही चूज करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको मंथली इनकम एंटर करनी है। मंथली इनकम आपको बीस हज़ार से ज़्यादा की ही एंटर करनी है यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर आपके हाउस होल्ड इनकम तीन लाख रुपया है, वो सिलेक्ट रहने देना है और यहाँ पर गेट ऑफर पर क्लिक कर देना है। जैसे गेट ऑफर पर क्लिक करेंगे तो हमारे केस में आप देखोगे तो हमें यहाँ पर हमारा पैन कार्ड नंबर रिकमेंड कर रहा है। इसमें बताया गया है कि क्या यही पैन कार्ड नंबर आपका है। ये पैन कार्ड नंबर हमारे मोबाइल नंबर के आधार पर इन्होंने फेच कर लिया है। अगर आपके केस में ये फेच ना करे तो यहाँ पर आपको पैन कार्ड की डिटेल वगैरह पूछी जाएगी, वो आपको दे देने हैं। तो हमारा यही पैन कार्ड नंबर है। तो यहाँ पर हम यस डेट करेक्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा और हमारे पैन कार्ड के आधार पर हमारी एलिजिबिलिटी चेक होगी और अगर हम एलिजिबल हो गए तो हमें तुरंत ही loan अमाउंट यहाँ पर मिल जाएगी। तो यहाँ पर हमें थोड़ी देर वेट करना है। तो आप देख सकते हो दोस्तों हमारी एलिजिबिलिटी यहाँ पर चेक हो चुकी है और हमें यहाँ पर कॉन्ग्रेचुलेसन का मैसेज मिल चुका है और यहाँ पर बताया गया है कि you are eligible a special loan offer और यहाँ पर हमें तीस हज़ार रुपये की loan मिल चुकी है। आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर हम दस हज़ार रुपये से लेकर तीस हज़ार रुपये की loan ले सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर हम एक तीस हज़ार रुपये की loan लेते हैं तो हमें यहाँ पर दो टेन्योर मिलते हैं, एक छः महीने का और एक नौ महीने का।
तो यहाँ पर हम छः महीना सिलेक्ट करते हैं तो उस पर यहाँ पर कितना ईएमआई लगेगा और नौ महीना सिलेक्ट करते हैं तो उस पर कितना ईएमआई लगेगा और इंटरेस्ट लगेगा, वो सारा कुछ यहाँ पर बताया हुआ है। और नीचे दोस्तों यहाँ पर प्रोसेसिंग फीस कितनी लगाई जाएगी वो भी बताई गई है। तो अब यहाँ पर दोस्तों हम एक काम करते हैं, हम इनमें से दस हज़ार रुपये की loan हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करने का कंप्लीट प्रोसेस आपको दिखाते हैं। तो हम यहाँ पर दस हज़ार रुपये सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर उसमें हमें दो टेन्योर मिलेंगे, एक तीन महीने का और एक चार महीने का। अगर हम इस loan को तीन महीने के लिए लेते हैं तो हमें पैंतीस सौ पैंतीस रुपया हर मंथ रिपेमेंट करना होगा और इस केस में हमें दो सौ दो रुपया इंटरेस्ट पे करना होगा। और अगर हम चार महीने के लिए लेते हैं तो हमें दो हज़ार छः सौ नब्बे रुपया हर मंथ ई एम आई पे करना होगा और इस केस में एक सौ नब्बे रुपया इंटरेस्ट लगाया जाएगा और इस केस में प्रोसेसिंग फीस छः सौ चौरासी रुपया लगाई जाएगी। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर हमारा ई एम आई वगैरह रहेगा। तो हम यहाँ पर दोस्तों ये loan को तीन महीने पर सिलेक्ट करते हैं। तो हम अगर यहाँ पर दस हज़ार रुपये की loan तीन महीने के लिए लेते हैं तो हमें दोस्तों यहाँ पर लगभग पंद्रह सौ रुपये जितना एक्स्ट्रा देना होगा, क्योंकि यहाँ पर इंटरेस्ट और प्रोसेसिंग मिला के पंद्रह सौ रुपये जितना एक्स्ट्रा हो जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों फीस एंड चार्ज थोड़ा ज़्यादा लग जाता है। तो पहले यहाँ पर आपको अपना फीस एंड चार्ज देख लेना है, उसके बाद आपको तय करना है कि आपको यहाँ से loan लेनी है या नहीं। अब दोस्तों यहाँ पर आप हमारे केस में देखोगे तो ये loan हमें मिली है विवृति कैपिटल प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा, ये हमारी एनबीएफसी है। अब दोस्तों हमें आगे बढ़ने के लिए नीचे एक ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू टू प्रोसीड, सिंपल हम उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा और यहाँ पर दोस्तों आगे हमें क्या क्या स्टेप कंप्लीट करने होंगे उसकी जानकारी बताई हुई है। यहाँ पर दोस्तों बताया गया है कि आपको सबसे पहले बेसिक इन्फॉर्मेशन देनी होगी, उसके बाद केवाईसी वेरिफिकेशन करना होगा, उसके बाद अगले स्टेप में हमें ऑटो पे सेटअप करना होगा, उसके बाद आगे हमें रिव्यू एंड साइन एग्रीमेंट करना होगा। इतने स्टेप हम कंप्लीट कर लेंगे तो ये loan अमाउंट हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों हम एक एक करके सारे स्टेप कंप्लीट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम लेट्स गो पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने पहला स्टेप ओपन होगा, जिसमें यहाँ पर हमें बेसिक डिटेल देनी है। अब बेसिक डिटेल में सबसे पहले यहाँ पर हमारा फादर का नाम एंटर करना है, जो पैन कार्ड में हो सेम वैसा ही। उसके बाद यहाँ पर हमारा मदर का नाम एंटर करना है। नीचे दोस्तों यहाँ पर हमारा लीव सिलेक्ट करना है कि हम खुद के घर में रहते हैं या रेंट में रहते हैं। उसके बाद नीचे यहाँ पर हमारा loan का पर्पज सिलेक्ट करना है। उसके बाद हमारी यहाँ पर लैंग्वेज सिलेक्ट करनी है। उसके बाद सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे ही कंटिन्यू करेंगे तो हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा, जिसमें हमें कंपनी की इन्फॉर्मेशन देनी है। तो कंपनी की इन्फॉर्मेशन में सबसे पहले यहाँ पर हमारा कंपनी का नाम सिलेक्ट करना है, उसके बाद इंडस्ट्री टाइप सिलेक्ट करना है, यहाँ पर हमारा कंपनी का पूरा एड्रेस देना है और कंपनी का पिन कोड नंबर देना है। उसके बाद सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे कंटिन्यू करेंगे तो हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा, जिसमें दोस्तों अब हमें यहाँ पर केवाईसी करनी है। अब केवाईसी में हमें सिर्फ आधार कार्ड की डिटेल देनी है। तो केवाईसी हम यहाँ पर दो तरीके से कर सकते हैं। हम यहाँ पर आधार कार्ड का फोटो भी अपलोड कर सकते हैं, अदरवाइज डिजी लॉकर के थ्रू भी हमारा आधार कार्ड यहाँ पर वेरीफाई करवा सकते हैं। तो हम यहाँ पर डिजी लॉकर के थ्रू आधार कार्ड वेरीफाई करेंगे तो हम यहाँ पर डिजी लॉकर केवाईसी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा और हमें रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा डिजी लॉकर पर, जिसमें यहाँ पर हमें अपना आधार कार्ड नंबर एंटर करना है।
यहाँ पर एक कैप्चा कोड शो करेगा, वो इस वाले बॉक्स में एंटर करना है और नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे नेक्स्ट करेंगे तो हमारे आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो यहाँ पर हमें एंटर करना है और कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर हम कंटिन्यू करेंगे तो यहाँ पर हमसे कुछ परमिशन पूछी जाएगी तो उसे अलाउ करेंगे। अब हमारे यहाँ पर आधार कार्ड वेरीफाई होगा तो हम यहाँ पर थोड़ी देर वेट करेंगे। तो आप देख सकते हो हमारा केवाईसी वेरिफिकेशन यहाँ पर सक्सेसफुली हो चुका है। वेरिफिकेशन सक्सेसफुली हो जाने के बाद दोस्तों हमारे आधार कार्ड की सारी डिटेल हमारे सामने आ जाएगी, तो उसे हमें एक बार कंफर्म कर लेना है। तो यहाँ पर कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आगे बढ़ेंगे तो अब यहाँ पर दोस्तों हमें एक डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा और डॉक्यूमेंट में हमें एक सेल्फी देनी होगी। तो सेल्फी के लिए दोस्तों यहाँ पर एक टेक सेल्फी का ऑप्शन दिखेगा, उस पर क्लिक करके हमें यहाँ पर सेल्फी ऐड कर लेनी है। तो यहाँ पर हम टेक सेल्फी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इंस्ट्रक्शन बताया जाएगा कि किस तरीके से आपको सेल्फी देनी है। उसके बाद नीचे यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा टेक सेल्फी, उस पर क्लिक करेंगे तो हमसे यहाँ पर कैमरा की परमिशन पूछी जाएगी, उसे हम अलाउ करेंगे तो हमारे सामने फ्रंट कैमरा ओपन हो जाएगा और हमें यहाँ पर एक क्लियर सेल्फी क्लिक कर लेनी है। सेल्फी क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमें अपलोड कर देनी है और यहाँ पर डन पर क्लिक कर देना है। जैसे डन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेस मिलेगा और हमारी सेल्फी यहाँ पर सक्सेसफुली अपलोड हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों नीचे यहाँ पर एक ऑप्शन इनेबल हो जाएगा सबमिट डॉक्यूमेंट, तो सिंपली उस पर हमें क्लिक कर देना है तो हमारा डॉक्यूमेंट यहाँ पर सबमिट हो जाएगा। अब दोस्तों अगले पेज में हमें यहाँ पर बैंक इन्फॉर्मेशन देनी है। हम इस लोन को जिस बैंक अकाउंट में लेना चाहते हैं वो बैंक इन्फॉर्मेशन यहाँ पर हमें एंटर करनी है। तो बैंक इन्फॉर्मेशन में सबसे पहले हमारा बैंक सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर हमारा अकाउंट नंबर एंटर करना है। यहाँ पर दोबारा से वही अकाउंट नंबर एंटर करना है। यहाँ पर हमारा आईएफएससी कोड एंटर करना है और वेरीफाई नाउ पर क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर हम वेरीफाई नाउ पर क्लिक करेंगे तो हमारे बैंक अकाउंट में एक रुपया सेंड किया जाएगा और हमारे बैंक डिटेल वेरीफाई होगी। और जैसे हमारे बैंक डिटेल वेरीफाई हो जाती है तो हमारे सामने इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पर बताया जाएगा कि योर एप्लीकेशन is submitted, यानी कि अब हमारी एप्लीकेशन यहाँ पर सबमिट हो चुकी है। अब यहाँ पर बताया गया है कि आपकी एप्लीकेशन यहाँ पर हम वेरीफाई करेंगे और कुछ ही देर में आपको बताया जाएगा कि आप यहाँ पर लोन लेने के लिए एलिजिबल हो या नहीं हो। तो अब यहाँ पर दोस्तों कुछ नहीं करना है, हमें बैक आ जाना है और 10 से 15 मिनट के अंदर हमें यहाँ पर पता चल जाएगा कि हमें यहाँ पर लोन मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो दोस्तों 10-15 मिनट के अंदर हमें यहाँ पर दोस्तों मैसेज मिल चुका है। आप ऊपर यहाँ पर देखो, हम इस मैसेज को ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो बताया गया है कि congratulation your Money View loan is approve. और यहाँ पर दोस्तों हमारी एनबीएफसी भी बताई गई है कि विवृति कैपिटल प्राइवेट लिमिटेड द्वारा ये लोन आपकी अप्रूव हो चुकी है। अब यहाँ पर दोस्तों फिर से हम इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा और हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर हमने जो स्टेप कंप्लीट कर लिया है वो हमारे सामने शो हो रहे हैं, जिसमें आप देखोगे तो हमारा प्लान एक्सेप्ट हो चुका है, हमारी लोन एप्लीकेशन कंप्लीट हो चुकी है, हमारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है। अब तीसरे स्टेप में दोस्तों हमारी लोन रिव्यू के लिए आई है हमारे सामने, जिसमें यहाँ पर हमारा एनबीएफसी का नाम है, यहाँ पर हमारी टोटल लोन अमाउंट है, उसमें से हमें कितना ईएमआई पे करना होगा, कितने मंथ के लिए लोन है, सारी जानकारी यहाँ पर बताई है, तो उसे हमें यहाँ पर कंफर्म करनी है। उसके बाद आगे हमें क्या क्या स्टेप कंप्लीट करने हैं वो भी बताया हुआ है। तो यहाँ पर चौथे स्टेप में बताया गया है कि हमें ई मैंडेट कंप्लीट करना है। पांचवें स्टेप में हमें यहाँ पर रिव्यू एंड सबमिट एग्रीमेंट करना है और ये लोन अमाउंट हमारे बैंक अकाउंट में पहुंच जाती है। तो अब यहाँ पर दोस्तों हमें सिंपली कंफर्म पर क्लिक करना है। जैसे कंफर्म करेंगे तो हमारा ये स्टेप भी यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है और अगला स्टेप हमारे सामने आ चुका है। अब दोस्तों यहाँ पर हमें ई मैंडेट कंप्लीट करना है।
तो ई मैंडेट करने के लिए यहाँ पर हम ई मैंडेट नाउ पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों ई मैंडेट हम दो तरीके से कर सकते हैं। यहाँ पर नेट बैंकिंग का भी ऑप्शन है और यहाँ पर एटीएम का भी ऑप्शन है। इनमें से जो भी हो आप यहाँ पर ई मैंडेट कर सकते हो। तो हमारे पास यहाँ पर नेट बैंकिंग है तो हम यहाँ पर नेट बैंकिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा और हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर हमारी loan की और हमारी डिटेल सारी रहेगी ऊपर। नीचे दोस्तों फिर से हमें नेट बैंकिंग या डेबिट कार्ड चूज करना है। उसके बाद टर्म्स एंड कंडीशन वाले बॉक्स पर टिक करना है और सबमिट पर क्लिक करना है। तो हम यहाँ पर नेट बैंकिंग चूज करते हैं और सबमिट पर क्लिक करते हैं। जैसे सबमिट करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा, तो हमें यहाँ पर थोड़ी देर वेट करना है और हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों इस पेज में हमें यहाँ पर नेट बैंकिंग का यूजर नेम और पासवर्ड एंटर करना है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो हमारे बैंक में जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। वो ओटीपी यहाँ पर हमें एंटर करना है और डन पर क्लिक कर देना है। तो हमारा यहाँ पर नेट बैंकिंग वेरीफाई सक्सेसफुली हो जाएगा। आप यहाँ पर दोस्तों देखोगे तो हमारा नाच यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है, यानी कि ऑटो पे सेटअप यहाँ पर हो चुका है। अब आगे दोस्तों हमें यहाँ पर रिव्यू करना है और यहाँ पर हमें सबमिट एग्रीमेंट करना है। तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा रिव्यू नाउ, तो सिंपल उस पर हमें क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर हमें दो कॉन्टैक्ट देने होंगे। यहाँ पर एक फादर का कॉन्टैक्ट नंबर देना होगा और एक फ्रेंड का कॉन्टैक्ट नंबर देना होगा, ताकि इस एप्लीकेशन में कोई क्वेरी आए या आप loan टाइम पर ना चुका सको तो ये कंपनी आपके फादर को या आपके फ्रेंड को कॉन्टेक्ट कर सके। तो उस हिसाब से यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर देना है। उसके बाद यहाँ पर ऐड रेफरेंस पर क्लिक कर देना है, तो आपका यहाँ पर रेफरेंस ऐड हो जाएगा। उसके बाद आपके loan रिव्यू के लिए आएगी, उसे आपको एक बार देख लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो आपके सामने loan एग्रीमेंट आएगा, उसमें आपके loan की सारी डिटेल रहेगी, उसे आपको एक बार अच्छे से देख लेना है और उसे यहाँ पर आपको कंफर्म कर लेना है। जैसे कंफर्म करोगे तो आपका एग्रीमेंट वेरिफिकेशन सक्सेसफुली हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको डन पर क्लिक कर देना है। जैसे डन करोगे तो आपका ए स्टेप भी कंप्लीट हो जाएगा और लास्ट स्टेप में यहाँ पर बताया जाएगा कि आपकी loan आपके बैंक अकाउंट में जाने के लिए प्रोसेसिंग में चली गई है। अब विद इन 24 घंटे के अंदर आपकी loan अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगी। तो अभी यहाँ पर दोस्तों कुछ नहीं करना है, ये लास्ट स्टेप था। अब ये loan हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगी। तो इस तरीके से दोस्तों आप मनी व्यू से loan अप्लाई कर सकते हो। मैंने यहाँ पर आपको स्टेप बाय स्टेप सारे प्रोसेस दिखा दिए हैं। तो अगर आप भी मनी व्यू एप्लीकेशन से loan लेना चाहते हो तो इस तरीके से आप ले सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज के video में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये video पसंद आई होगी। अगर video पसंद आई हो तो like, share, comment and subscribe करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और ऐसे ही धमाकेदार video के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।